Hello everyone, I PK Chaudhary welcomes you all to our YouTube channel. So guys, हमारा ये लेक्चर नंबर टू है सॉल्यूशन चैप्टर का। लास्ट वीडियोस में हमने सॉल्यूशन क्या होता है, टाइप ऑफ सॉल्यूशंस, और हमने मोल फ्रैक्शन जिसको mole concept बोल लो, जैसे measure methods of concentration find out करने की हमने वो किए थे। आज हम कुछ NUMERICALS करेंगे सिंपल सिंपल से जो मतलब फॉर्मूला बेस्ड है, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो पहले वो देखें, क्योंकि उसमें फॉर्मूलाज वही यूज़ करने वाले हैं, मैं वो दोबारा एक्सप्लेन नहीं करने वाली, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन देखो मैंने लिखा है, कैलकुलेट करना है स्मॉल एम। स्मॉल एम मैंने क्या बताया था, मोलैलिटी, ठीक है, मोलैलिटी फाइंड आउट करनी है और एक्स फाइंड आउट करना है, यानी मोल फ्रैक्शन आपको फाइंड आउट करना है किसका, of 2.5 gram of ethanoic acid. Ethanoic acid का हमें क्या फाइंड आउट करना है, ethanoic acid C H three C O O H. Formulas मिल जाए तो बेस्ट है, ना मिले तो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, इसमें गिवन था क्वेश्चन में, इन 75 ग्राम ऑफ बेंजीन, बेंजीन में, ठीक है, सी सिक्स एच सिक्स, यही होता है। अब देखो यूनिट्स आपको ध्यान रखनी है, ग्राम ग्राम गिवन है। अब हमने फॉर्मूला किया था मोलैलिटी का, मोलैलिटी का किया था number of moles of solute in gram divided by क्या था, mass of solvent in KG, यही किया था। अब हमें वही फाइंड आउट करना है। पहले हमें क्या चाहिए, number of moles of solute. अब देखो मास गिवन है किसका, मास ऑफ सोल्यूट गिवन है 2.5 के ग्राम, केजी नहीं सॉरी ग्राम, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, mole, number of moles find out करना है। तो नंबर ऑफ मोल्स का मैं लिख रही हूँ यहाँ पे फॉर्मूला, नंबर ऑफ मोल्स क्या था, नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला, फॉर्मूला हमारे पास क्या था, मतलब ध्यान आ जाना चाहिए आपको क्या करना है। उसके बाद सिंपल क्या करना है, मास ऑफ सोल्यूट, ठीक है, और डिवाइडेड बाय molecular mass या फिर molar mass भी बोल देते हैं ऑफ सोल्यूट, ठीक है। अब ये कैसे फाइंड आउट करते हैं, ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कंप्लीट कि क्या करना है, किसका करना है, सोल्यूट। सोल्यूट क्या है मेरे पास, इथेनोइक, इन लिख रखा है, देखो इसमें भी ये गिवन है 2.5 ग्राम ऑफ इथेनोइक इन 75 ग्राम, ये ज्यादा क्वांटिटी है तो ये मेरा क्या है, बेंजीन के अंदर इथेनोइक एसिड डाल रहे हैं, तो बेंजीन क्या हो गया, सोलवेंट हो गया, और इथेनोइक एसिड सोल्यूट हो गया। अब देखो इथेनोइक एसिड का मास गिवन है 75 ग्राम, ठीक है। molecular mass फाइंड आउट करना है, molecular mass के लिए क्या था, सिंपल फॉर्मूला लिखो पहले, C H three C O O H, है ना। अब क्या होता है, 6 कार्बन क्या है, एक कार्बन है, ठीक है, और उसका क्या हो जाएगा वन इंटू ट्वेल्व प्लस में थ्री हाइड्रोजन है इंटू वन प्लस कार्बन कितना है, वन है, one into twelve plus oxygen कितने हैं, दो है, तो मैं टू कर रही हूँ सिंपल, टू इंटू में सिक्सटीन इंटू वन इंटू वन हाइड्रोजन का, सॉरी समझ आ गया। ये क्या फाइंड आउट किया मैंने, molecular mass. अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सिक्सटी ग्राम पर mole, ठीक है, ये फ्रैक्शन है, मतलब यूनिट है ग्राम पर mole, ठीक। उसके बाद सिंपल क्या करेंगे, ये number of moles find out कर लिए, ठीक है, टू पॉइंट फाइव, सॉरी यहाँ आएगा टू पॉइंट फाइव, ठीक है, मैंने उसका लिख दिया बेंजीन का गलती से, तो टू पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाय सिक्सटी, तो फ्रैक्शन सोल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा zero point zero four seven one आ जाएगा, वन सेवन, ठीक है। अब क्या आ गया, एम की फॉर्मूला हमारे पास क्या है, ये वाला, moles of solute divided by mass of solvent, है ना। अब मास ऑफ सॉल्वेंट गिवन है हमें किसमें, ग्राम में, तो इसको कन्वर्ट करेंगे किसमें, केजी में, तो इसको कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा zero point zero seven five K G, ठीक है। बस इसमें ये क्या करेंगे, फ्रैक्शन पुट करेंगे वैल्यूज, हमारे पास सोल्व हो गया जाएगा। अब नेक्स्ट हमें फाइंड आउट करना है एक्स, यानी मोल फ्रैक्शन फाइंड आउट करनी है। मोल फ्रैक्शन के लिए हमारे पास क्या होता है, किसकी करनी है, इथेनोइक एसिड की। मान लिया मैंने बी लिख दिया इसको, ठीक है। ए मेरा क्या है, ये लिखना होता है, अगर आप यूज कर रहे हो बी तो ये आपको मेंशन करना है, here A is solvent and let B be the solute. अब क्या करेंगे, N A number of moles of B यानी ethanoic acid divided by total number of moles of solute and plus solvent, है ना। सोल्यूट और सोलवेंट के नीचे डिवाइड में प्लस करके दोनों के आ जाएंगे, या सॉल्यूशन के बोल सकते हो। तो हमने फाइंड आउट किया था नंबर ऑफ मोल्स किसका, सोल्यूट का, ये फाइंड आउट किया था zero point zero four one seven, है ना। अब हमें किसका चाहिए, बेंजीन का भी चाहिए। बेंजीन का सेम करेंगे सिक्स इंटू ट्वेल्व प्लस में सिक्स इंटू वन, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सेवेंटी एट ग्राम पर mole, ठीक है, सिंपल है। उसके बाद ऊपर लिख दो, ये वाला फाइंड आउट कर लिया। अब क्या करेंगे, वेट कितना है, मास गिवन है सेवेंटी फाइव। अब ये मत कर देना कि इसमें क्या किया था मैंने, केजी में कन्वर्ट किया है, इसमें क्या कर देंगे, केजी वाला लिख दो, वो गलत हो जाएगा, ग्राम वाला ही लिखना है। ऊपर कितना गिवन है, सेवेंटी फाइव ग्राम गिवन है, तो सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाय सेवेंटी एट, ठीक है, आ गया किसका, number of moles of benzene. अब क्या करेंगे, वैल्यूज पुट कर दो ऊपर कि, किसकी, number of moles of solute divided by यहाँ सोल्यूट प्लस सोलवेंट, इसको सोल्व कर देंगे। यानी इसमें मैंने क्या क्या फाइंड आउट कर लिया, नंबर ऑफ मोल्स वाला फॉर्मूला आ गया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, मोलैलिटी फाइंड आउट करना सीख लिया, और क्या कर लिया हमने, मोल फ्रैक्शन फाइंड आउट करना सीख लिया, ठीक है। तीन फॉर्मूले हमने कर लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें फाइंड आउट करना है कैपिटल एम यानी मोलैरिटी, ठीक है, कैलकुलेट करना है M O L A R I T Y, molarity, ठीक है। एन करना है normality of a solution containing 9.8 gram of H two S O four, ठीक है, एसिड है, in 250 centimetre cube of solution, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब और ये, ठीक है। अब कितना मास गिवन है हमारे पास H two S O four का, 9.8 ग्राम, ठीक है। वॉल्यूम गिवन है हमारे पास 250 सेंटीमीटर क्यूब, तो इसको लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, zero point zero point two fifty, ठीक है, 250 लीटर। ओके, अब क्या फाइंड आउट करना है मेरे को, एम मोलैरिटी यानी number of moles of solute divided by, divided by molarity है यानी वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है ना, इन लीटर, सॉरी इन लीटर। अब क्या करना है मेरे को, number of moles find out करने पड़ेंगे। नंबर ऑफ मोल्स किसके, H two S O four के। तो number of moles find out करने के लिए mass divided by molar mass है ना, molar mass चाहिए मेरे को। molar mass फाइंड आउट करेंगे तो इसका आ जाएगा, मैंने लास्ट एग्जांपल में आपको बता दिया, 78 ग्राम पर mole, सॉरी 98, ठीक है, 98 ग्राम पर mole आ जाएगा। अब क्या करेंगे, इसका मास गिवन है 9.8 ग्राम डिवाइडेड बाय 98, तो 0.1 mole आ जाएगा। ये क्या आ गया, नंबर ऑफ मोल्स आ गए किसके, H two S O four के, ठीक है। तो सिंपल है, पुट कर देंगे वैल्यूज, नंबर ऑफ मोल्स आई गई सॉल्यूट के डिवाइडेड बाय वॉल्यूम गिवन है हमारे पास, जिसको हमने सेंटीमीटर क्यूब में गिवन था, लीटर में कन्वर्ट किया, तो ये 0.250 आ गया। आंसर कितना आ जाएगा, 0.4 mole पर लीटर या फिर 0.4 कैपिटल एम, ठीक है, मोलैरिटी ये भी लिखते हैं हम इसकी यूनिट। सिंपल सा था, सेम चीज क्या किया हमने, मोलैरिटी फाइंड आउट करना सीख लिया, molar mass इसमें हम फाइंड आउट सीख लेंगे, नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, नॉर्मेलिटी, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना। नॉर्मेलिटी क्या था, number of gram equivalent of mass है ना, gram equivalent of mass of solute divided by volume of solution. अब हमें फाइंड आउट करना है number of gram equivalent mass of solute. अब इक्विवेलेंट मास फाइंड आउट करेंगे। इक्विवेलेंट मास क्या होता है, इक्विवेलेंट मास फाइंड आउट कर रहे हैं ना, नंबर ऑफ ग्राम बाद में करेंगे, पहले इक्विवेलेंट मास। इक्विवेलेंट मास का फॉर्मूला आपको ध्यान करना है, याद रखना है, molecular mass जो हम लंबा सा ये मल्टीप्लाई करके जो फॉर्मूले से फाइंड आउट करते हैं, molar mass बोल दो या molecular mass इक्वल है, बात एक है, ठीक है। डिवाइडेड बाय एसिड है तो बेसिसिटी है ना, ठीक है, एसिडिटी अगर बेस गिवन है तो। अब देखो एच टू एस ओ फोर है, कितने एच प्रेजेंट है, दो, तो दो हो जाएगी इसकी बेसिसिटी, ठीक है। ऊपर क्या है, molecular mass हमें पता ही एच टू एस ओ फोर का 98 आया था, है ना, ये वाला, ठीक है। फॉर्मूला लगाया, वैल्यूज पुट की, 49 आ जाएगा। इतनी बात समझ आ गई। अब नेक्स्ट देखो क्या है, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट का क्या हो जाएगा, ग्राम इक्विवेलेंट में कुछ कर नहीं करना, सिंपल ऊपर मास लिख दो क्योंकि ग्राम आ गया ना, और इक्विवेलेंट मास हमने फाइंड आउट कर ही लिया, तो mass in gram divided by equivalent mass, ठीक है, ग्राम इन mass in gram divided by equivalent mass, तो ये कितना हो जाएगा, कितना गिवन है, 9.8 ग्राम मास गिवन है एच टू एस ओ फोर का, इक्विवेलेंट मास कितना आया था 49, ठीक है, तो 0.2 आ जाएगा, ठीक, ये आ गया। अब हमें वॉल्यूम गिवन है ही, सिंपल करेंगे 0.2 बाय में 0.250 लीटर और हमारा पास आ जाएगा 0.8 ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर। तो इसको हम ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर को हम लिख सकते हैं कैपिटल एन, ठीक है। नॉर्मेलिटी समझ आ गया, नॉर्मेलिटी, मोलैलिटी, ठीक है, number of moles find out करना, मोल फ्रैक्शन फाइंड आउट करना, molecular mass फाइंड आउट करना, सिंपल सिंपल है बट chemistry में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक अब हम करेंगे chemical potential. अब देखो chemical potential की बात करेंगे हम, या फिर हम बोलते हैं partial molar free energy. Free energy G से शो करते हैं, ठीक है। chemical potential को हम म्यू से शो करते हैं, ठीक है, जिसको you type लिखते हैं, थोड़ा म्यू बोलते हैं इसको। देखो कोई भी है, जैसे हमारे पास एंथैल्पी की बात करते हैं, एंट्रोपी की बात करते हैं, फ्री एनर्जी, क्या क्या वर्ड बोला मैंने, फ्री एनर्जी बोल लो, जितनी भी फ्री एनर्जी, ठीक है, एंथैल्पी, एंट्रोपी, ये है। ये क्या है, थर्मोडायनेमिक टर्म्स हम पढ़ते हैं, थर्मोडायनेमिक्स में आपने पढ़ा भी होगा। इसमें क्या होता है कि क्या करते हैं, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज होती है। एक्सटेंसिव बोल रही हूँ मैं, क्या बोल रही हूँ, एक्सटेंसिव, ठीक है। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होती है, जो मास के साथ चेंज होंगी, जो मास के साथ क्या करेंगी, चेंज करेंगी, ठीक है। नंबर ऑफ मोल्स अगर हम उसमें इंक्रीज कर रहे हैं, कुछ ऐड कर रहे हैं, तो हमारी प्रॉपर्टीज क्या करेंगी, चेंज करेंगी, इनकी वैल्यूज भी चेंज होगी, ठीक है। अब मैंने कोई भी कंसीडर कर लिया, कोई भी एक ओपन सिस्टम है जिसमें N one, N two up to N I क्या है, number of moles of component है, कोई भी कंपोनेंट प्रेजेंट है, नंबर ऑफ मोल्स क्या ले लिया, N one, N two, N three, N I तक, ठीक है। टोटल क्या ले लिया मैंने, N is equal to total number of moles N one, N two up to N I.
ठीक है, इतनी बात समझ आ गई? कोई भी ओपन सिस्टम मैंने कंसीडर किया, ठीक है, उसके number of moles of components क्या है, N one, N two up to N I है। अब देखो कोई भी उसके अंदर क्या है, एक प्रॉपर्टी है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी लगा लो, क्या है, एक्स है। कोई भी प्रॉपर्टी मान ली वो क्या है, एक्स है, ठीक है, किसका फंक्शन है, एफ क्या है यहाँ पे, फंक्शन, क्या है, फंक्शन, ठीक है, फंक्शन है किसका, टेम्परेचर का, प्रेशर का, नंबर ऑफ मोल्स का, N one N two up to N I तक, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन मैंने ये लिख ली, कुछ भी नहीं किया, एक्स है कोई भी मेरी प्रॉपर्टी है, फ्री एनर्जी लगा लो, एंट्रोपी लगा लो, एंथैल्पी लगा लो, कुछ भी लगा लो, कोई भी प्रॉपर्टी है, वो क्या है, फंक्शन है किसका, टेम्परेचर का, प्रेशर का, एन वन का, एन टू का, एन थ्री का, एन फोर का, एन आई तक, या फिर सिंपल एन लिख लो, ठीक है। अब जो ये एन वन एन टू है ये क्या है, नंबर ऑफ मोल्स है। अब देखो अगर मेरा टेम्परेचर चेंज हो रहा है, प्रेशर चेंज हो रहा है और नंबर ऑफ मोल्स चेंज कर रहे हैं, तो नॉर्मल सी बात है मेरी एक्स भी क्या करेगी, चेंज करेगी, है ना। तो डी एक्स है, मैंने क्या लिखा, करली एक्स, क्या बोलते हैं इसको, curly, curly x by curly T, T के विद रिस्पेक्ट में चेंज हो रही है, डी टी ऊपर मल्टीप्लाई में आ जाएगा और नीचे जो ब्रैकेट के जो नीचे टर्म्स लिखते हैं वो कांस्टेंट टर्म्स लिखते हैं। अब यहाँ क्या लिखा मैंने, टेम्परेचर, टेम्परेचर को छोड़ के बाकी टर्म्स यहाँ आ जाएंगी, ठीक है। फिर क्या है, plus curly x by curly P D T, है ना। तो प्रेशर के विद रिस्पेक्ट में चेंज हो रही है तो temperature N one N two constant हो जाएंगे। फिर मैंने क्या किया, curly x by curly N I, curly N I, N sorry N one है, एन वन है तो एन वन को छोड़ के बाकी जो टर्म्स बच गई वो सारे क्या है, कांस्टेंट, टी पी और क्या हो जाएगा, एन वन को छोड़ दो N two N three up to N, ठीक है। ये मैंने सेकंड इक्वेशन लिख ली। ऐसे ही आप थर्ड की भी लिख सकते हो, यहाँ curly x by curly N two, ठीक है, डी एन टू, यहाँ क्या हो जाएगा, T P N one N three N four. फिर क्या करेंगे, एन थ्री के लिए लिख सकते हैं, एन थ्री को छोड़ के बाकी टर्म्स, ठीक है। अगर मैं क्या बोल दूं, इसके बाद इतना समझ आ गया, अब तक चेंज हो रहा था मेरा प्रेशर, वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल्स। अब मैंने क्या बोला, क्या किया कि मेरा टेम्परेचर और प्रेशर मैं कांस्टेंट रखूंगी, टेम्परेचर और प्रेशर मैंने कांस्टेंट रखे, तो change in temperature and change in pressure क्या हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा, यानी D T is equal to zero, D P is equal to zero. अब ये वाली टर्म डी टी, ये वाली टर्म डी पी, ये किसके इक्वल हो जाएंगी, जीरो। इसकी यहाँ जीरो लिखूंगी तो जीरो की मल्टीप्लाई जीरो, ये वाली टर्म भी क्या होगी, जीरो की, ठीक है। तो मेरे पास क्या बचेगा, डी एक्स। यहाँ मैंने क्या लिख दिया, अभी तक कुछ नहीं लिखा था यहाँ पे, लेकिन अब ब्रैकेट लगा के टी पी क्यों लिख दिया, क्योंकि मैंने कंडीशन ले ली कि टेम्परेचर और प्रेशर क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है, टी और पी।
ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्या करेंगे हम, जो ये वाली टर्म्स तो मेरी क्या होगी, कांस्टेंट। अब बच गई N one, number of moles है ना, नंबर ऑफ मोल्स वाली, यानी एन वन वाली, एन टू वाली, अप टू एन आई तक कॉमन लिख लिया मैंने, ठीक है। इतनी बात समझ आ गई। अब देखो ये वाली जो इक्वेशन है ना, नंबर ऑफ मोल्स पे जो हमारी प्रॉपर्टी डिपेंड कर रही है, चेंज कर रही है, जैसे नंबर ऑफ मोल्स चेंज कर रहे हैं, प्रॉपर्टी चेंज हो रही है, टेम्परेचर और प्रेशर कांस्टेंट है, तो इस इक्वेशन को हम बोलते हैं partial molar property, partial molar property, ठीक है। अब देखो जो curly x by curly N I है उसको हम एक्स बार वन भी लिख सकते हैं, एक्स बार वन, इसको हम एक्स बार टू, सिंपली ऐसे ही एक्स आई बार, ठीक है, एक्स बार आई भी लिख सकते हैं, एक्स बार थ्री भी लिख सकते हैं, एक्स बार फोर भी लिख सकते हैं। यानी इस वाली टर्म को, इस वाली टर्म को मैंने क्या लिख दिया, X bar one, X bar two, X bar three, X bar I तक, ठीक है। अब देखो ये तो हमारे पास क्या था, पार्शियल मोलर प्रॉपर्टी की बात की। अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो है पार्शियल मोलर प्रॉपर्टी ही है, क्या है मेरे पास, chemical potential. क्या है, chemical potential, ठीक है। chemical potential मतलब एक्स की जगह मैंने क्या लिख लिया, chemical potential, एक्स की जगह chemical potential यानी म्यू आई, जर्नल लिखा है मैंने आई, ठीक है, वन टू थ्री जो भी मर्जी है लिख लेना, ठीक है। म्यू आई का फॉर्मूला क्या होगा, अब यहाँ क्या था, फंक्शन था एफ का, अब यहाँ फंक्शन chemical potential क्या होता है, फ्री एनर्जी का फंक्शन होता है। किसका, फ्री एनर्जी का। फ्री एनर्जी क्या है मेरी, जी है, ठीक है। तो यानी इसको मैंने एक्स बार वन लिखा था, इसको जी बार आई लिख सकती हूँ मैं, है ना, मेरी मर्जी, इसकी सेम फॉर्मूला है, ठीक है, यहीं से ये ले बनेगा। तो इसको हम क्या लिखेंगे, क्योंकि ये फंक्शन किसका था, एक्स था ना, तो यहाँ क्या है, जी बार आई, तो इसको मैं लिख लूँ curly G by curly N I, temperature pressure N one N two constant. ये जर्नल क्या है, फॉर्मूला है मेरा किसका, chemical potential का। इतनी बात समझ आ गई। उसके बाद क्या है, अगर मेरा क्या हो जाए एन वन, जो डी एन आई है यानी नंबर ऑफ मोल्स है वो वन mole हो जाए, यानी ये वाली टर्म मेरी वन mole हो जाए, तो क्या होगा, मेरा chemical potential किसके इक्वल हो जाएगा, फ्री एनर्जी के, है ना। अब क्या कहते हैं, इसकी डेफिनेशन है क्या है, समझना थोड़ी सा। It is change in free energy, इतना तो हमें पता है किसका है, फ्री एनर्जी का change of a system which result on, कब चेंज हो रही है फ्री एनर्जी, जब हम उसके अंदर वन mole ऑफ कंपोनेंट क्या कर रहे हैं, कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर पे डाल रहे हैं। यानी क्या है, जो chemical potential है वो क्या है, चेंज इन फ्री एनर्जी है। कब है, जब उसके अंदर हम वन mole क्या डाल रहे हैं, वन mole कंपोनेंट डाल रहे हैं। किस पे कंडीशन क्या है, टेम्परेचर और प्रेशर क्या रहेंगे, कांस्टेंट रहेंगे। अब जो कंपोनेंट डाला इतनी लार्ज अमाउंट में डाला कि जो हमारा जो चेंज है कंपोजिशन में, पूरे सिस्टम की जो कंपोजिशन है उसमें कोई चेंज ही नहीं होगा, हम नोटिस ही नहीं कर सकते, कुछ भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो ये इसकी क्या है, chemical potential की डेफिनेशन है, ठीक है। सिंपल सा है, इसी से आप पहले यहाँ से स्टार्ट करोगे और फिर यहाँ पे खत्म। तो नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then stay tuned on the channel. Thank you. और वीडियोस को लाइक एंड शेयर जरूर करना।